प्रिंस मित्रा के इस कोशल प्रशिक्षन अप्यान में आपका स्वागत है प्रिंस मित्रा आपके विकास और उन्नती के लिए समद ने रोज रोज की भागदोरों में हम प्लमबर्स सीखना बंग कर देते इसलिए हम प्रिंस मित्रा के अंतरकत आज एक पहल करने जिसमें हम आपको कुछ जॉइंटिंग टेक्निक्स बताएं जो आपको जिन्दगी भर काम है तो देखते हैं प्रिंस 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 प्रि कटा जा सके हर तरफ से इसे सही एंगल में काटें ध्यान रखें काटे हुए टुकडे के सिरे पर बर ना हो कटिंग हो गए अब आई शैंफरिंग की बार पाइप को बाहरी किनारों पर शैंफर करें स्पिगोट सिरे पर लगभग 2 mm चौड़ा 15 डिग्री शैंफर प्लब्द कराएं समझ गए ना मित्रो अब आगे देखते हैं डीबरिंग नाइफ, फाइल या सैंड पेपर से घिस कर पाइप के भीतरी और बाहरी किनारों से सभी बर और रिजेस अलग कर लें अब हम सीखेंगे सफाई कैसे करते हैं पाइप को सूखे कपड़े से अच्छी तरह पोंच कर इससे धूल, कच्रा, नमी, ओइल या अन्य मौझूद सामगरी अच्छी तरह साफ कर लें पाइप वाले सिरे को अगले पाइप या फिटिंग के सॉकेट में डाल कर जांच करें कि सॉकेट की गहराई का लगभग एक तिहाई से दो तिहाई हिस्सा इसके भीतर मौझूद हो पाइप की भीतर डाले जाने वाली लंबाई पर निशान लगाएं निशान लगी सतह पर ब्रश से फिटिंग और पाइप पर सॉल्वेंट सिमेंट का अच्छा कोट लगाएं फिटिंग में पाइप को इस तरह भीतर डालें कि ये हर तरफ से समान रूप से भीतर चला जाए किनारों से बाहर आने वाले अत्रिक सिमेंट को पोँच लें फ्रेड़ेट जोइंट्स के लिए मेल और फीमेल फ्रेड को साफ कर लें फ्रेड को कसने वाली दिशा में टेफलॉन टेप लगा दें फ्रेड को हाथ से अच्छी तरह कस दें जोइंट को पाइप रेंज से अच्छी तरह कस दें इसे बहुत ज्यादा ना कसें अब बार याई सबसे मुख्य फार की इंस्टॉलेशन करना और चालू करना 24 घंटे की क्योरिंग के पहले प्रेशर की जांच ना करें तो यह था इजी फिट यूपीवीसी क्लमिंग सिस्टम्स की जॉइंटिंग करने का सबसे सरी तरी और एक जरूरी बात है खरीदते समय हमारे प्रेंच के नए मुखट वाले लोगों की चांच जरूर कीज़ें